गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम क्लास सेवन के मैथ्स का एक्सरसाइज फाइव सी से स्टार्ट करेंगे। तो फाइव सी में क्या कह रहा है देखिए यहाँ पे express the following numbers in a in scientific notation तो हमें यहाँ पे जो नंबर्स दिए गए उनको साइंटिफिक नोटेशन में एक्सप्रेस करना है। तो ए पार्ट जैसे उन्होंने यहाँ पे दे रखा है fifty six lakh thirty thousand तो इसको हम यानी कि साइंटिफिक नोटेशन में कैसे कन्वर्ट करेंगे? तो सबसे पहले हम क्या करेंगे? जो गिवन नंबर है हमारे पास, ये यानी कि फिफ्टी सिक्स लाख थर्टी थाउज़ेंड इस गिवन नंबर को हम यानी कि कन्वर्ट करेंगे डिसिमल फॉर्म में। तो डिसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा सबसे पहले, यानी कि जो आ, हमारे पास <clears throat> जैसे यहाँ पे उन्होंने दे रखा है fifty six lakh thirty thousand तो इसको हम यानी कि सेपरेट करेंगे। जैसे इस तरह से हम इसको बनाएँगे यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे यानी कि हमें कितना यानी कि ज़ीरोस बनते हैं इस यानी कि फ़र्स्ट नंबर के बाद। तो यहाँ पे हम इस तरह से इसको ड्रॉ कर सकते हैं लाइन यहाँ तक। तो हमारे पास यहाँ पे एक ज़ीरो बन जाते हैं, फिर यहाँ पे दूसरा और ये तीसरा, चौथा, पांचवा और ये हो गया लास्ट सिक्स। तो इसका मतलब हमें यानी कि सिक्स ज़ीरोस जो है यानी कि ऐड करना पड़ेगा। अगर हम फाइव के फाइव को छोड़ के देखें, काउंट करेंगे तो one two three four five six यानी कि सिक्स नंबर ऑफ़ ज़ीरोस हमें ऐड करनी है। तो हम क्या कर सकते हैं इस यानी कि फिफ्टी सिक्स लाख थर्टी थाउज़ेंड को अगर हम मल्टीप्लाइड करेंगे, अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे विथ यानी कि नंबर ऑफ़ ज़ीरोज़ के साथ, फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमने काउंट किया वन टू यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक यानी कि सिक्स नंबर्स है, तो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं फिफ्टी सिक्स लाख थर्टी थाउज़ेंड को हम इस तरह से लिख सकते हैं five point six three multiplied by ten raise to power six. हम इस तरह से यानी कि इस क्वेश्चन को लिख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम इस 5.63 को मल्टीप्लाइड करेंगे with ten raise to power यानी कि सिक्स के साथ, ten raise to power six का मतलब है यानी कि टेन इसका मतलब होता है यानी कि यहाँ पे यानी कि ज़ीरो जो है यानी कि सिक्स आएगा इस तरह से।
तो ये 5.63 को हम अगर हम इस नंबर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो वापस हमारा जो आंसर जो है यानी कि 56 लाख थर्टी थाउजेंड आ जाएंगे। तो हमारा यानी कि लास्ट में जो आंसर है वो यानी कि यही आएगा 5.63 multiplied by ten raise to power six. हमें यानी कि जहाँ पे नॉन ज़ीरो नंबर से, जैसे यहाँ पे यानी कि थ्री, थ्री तक यानी कि नंबर जो है नॉन ज़ीरो से, जैसे यहाँ पे सिक्स है यहाँ पे थ्री है, इस जगह तो ज़ीरो ज़ीरो से, तो यहाँ तक यानी कि हमें लिखना है फर्स्ट नंबर के बाद यानी कि डिसमल पॉइंट लगाना है यानी कि फर्स्ट नंबर के बाद, फिर इसके बाद जो नंबर से नॉन ज़ीरो नंबर से उनको ऐसे ही लिखना है, उसके बाद मल्टीप्लाई करना है with ten raise to power यहाँ पे यानी कि जितने भी नंबर ऑफ यानी कि जितने भी यानी कि फर्स्ट यूनिट के बाद फर्स्ट नंबर के बाद जितने भी नंबर्स थे उनका यानी कि पावर लगाना है टेन के ऊपर यहाँ पे। तो हम सिमिलरली बी करके दिखाते हैं आपको। बी में क्या है, forty eight zero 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 यानी कि इतने नंबर्स हैं। तो इसको हम सबसे पहले देख लेंगे यानी कि नंबर ऑफ नंबर कितने बनते हैं इसका, one two three four five six seven. तो अब यहाँ पे इस तरह से लिख भी सकते हैं one two three four five six and seven. इसका मतलब इस यानी कि फोर्टी फोर को यानी कि फोर्टी एट को हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं विद नंबर ऑफ ज़ीरोस यानी कि सेवन के साथ। तो फोर पॉइंट एट पहले आप इस तरह से लिखेंगे फोर्टी एट, इस नंबर को हम यानी कि इस तरह से भी लिख सकते हैं, इज इक्वल टू इस तरह से भी लिख सकते हैं फोर पॉइंट एट। अब यहाँ पे एट के बाद बाकी नंबर ज़ीरो है, multiplied by ten raise to power हमारे पास नंबर इस फोर के बाद नंबर जो है सेवन है, तो ten raise to power seven, तो ये आ जाएगा हमारा <clears throat> बी पार्ट। तो इसी तरह से बाकी जो यानी कि क्वेश्चन है वो आप इसी तरह से कर सकते हैं। बाकी क्वेश्चन आप इस, इसी तरह से सॉल्व कर सकते हैं। तो ये एक हमारा लास्ट एक्सरसाइज है। कल के कल हम यानी कि question number two and question number three discuss करेंगे। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you very nice.